क्लास वन। I hope बच्चों आप सब ठीक होंगे। तो आज हम पढ़ेंगे Science का chapter number 9, The Solar System, page number 54 पे। तो हमारा चैप्टर क्या है? The Solar System. Let's start. A solar system is made up of a large star. Solar system क्या है कि made up of a large star, एक बहुत बड़ा सितारा है बना हुआ, एंड और ऑल दी प्लैनेट्स, प्लैनेट्स मतलब सियारे, दैट ऑर्बिट, ऑर्बिट मतलब घूम रहे हैं, दैट स्टार जो हमारा लार्ज स्टार है उसके इर्द गिर्द क्या है कि प्लैनेट्स यानी कि सियारे, दैट ऑर्बिट घूम रहे हैं, दैट स्टार उस बड़े स्टार के इर्द गिर्द प्लैनेट्स घूम रहे हैं। लेट्स शो यू, आपकी बुक पे ही देखें पेज नंबर 55 पे कि ये हमारा लार्ज स्टार है और उसके इर्द गिर्द क्या है कि बहुत सारे प्लैनेट्स घूम रहे हैं। तो इंक्लूडेड आवर अर्थ, मतलब कि हमारी ज़मीन भी उसमें शामिल है। थर्ड नंबर में क्या है, हमारी अर्थ है, ज़मीन जिस पर हम रह रहे हैं, ये भी तो एक प्लैनेट है और ये किसके गिर्द घूम रहा है, उस लार्ज स्टार के गिर्द। हम नेक्स्ट पढ़ेंगे कि वो लार्ज स्टार है कौन सा। तो नेक्स्ट है there are many many solar system in the universe. Universe मतलब कि कायनात। क्या कह रहे हैं कि देयर जहाँ आर हैं मैनी मैनी बहुत बहुत सारे solar system in the universe. अब हम पढ़ेंगे कि यूनिवर्स क्या है। What is the universe? The universe is the whole, whole मतलब कि कंप्लीट, मुकम्मल, ऑफ स्पेस, खला, एंड और एवरीथिंग इन इट। स्पेस मतलब कि हमारा जो ये ज़मीन, स्पेस में क्या आ जाता है, ये ज़मीन, चाँद, सितारे, सूरज, फिर ये ह्यूमन, बर्ड्स, एनिमल्स वगैरह सारी चीज़ें आ जाती है। Everything in it and all the planets. Planets आपको पता है अर्थ आगे, बाकी जो लार्ज स्टार के इर्द गिर्द बाकी जो प्लैनेट आते हैं वो स्टार्स, सितारे, मून्स, चाँद एंड और अदर स्मॉलर बॉडीज, छोटी अजसाम। क्लियर हो गया। नेक्स्ट है कि आवर सोलर सिस्टम। हमने ऊपर क्या पढ़ा कि बहुत सारे सोलर सिस्टम है। हमारा सोलर सिस्टम कौन सा है? We are in a solar system, हम भी तो एक सोलर सिस्टम में है। We are in solar system, हम हैं इन अ सोलर सिस्टम, एक सोलर सिस्टम में। इन आवर सोलर सिस्टम, हमारे सोलर सिस्टम में क्या है कि एक स्टार है, the star that the earth orbit, जिसके इर्द गिर्द क्या है, अर्थ हमारी ज़मीन घूम रही है, इज कॉल्ड द सन। हमने ऊपर क्या पढ़ा था, मैनी मैनी सोलर सिस्टम। तो हमारा सोलर सिस्टम क्या है कि एक स्टार है, जैसे कि ये स्टार है और इसके इर्द गिर्द क्या है, बहुत सारे प्लैनेट घूम रहे हैं। और इनमें से मैंने बताया था कि एक हमारी अर्थ भी है, ये रही थर्ड नंबर पर अर्थ जो क्या इसके गिर्द घूम रही है। और ये जो स्टार है लास्ट स्टार, ये क्या है, सन, सूरज, इसके इर्द गिर्द ये ज़मीन हमारी अर्थ जिस पर हम रह रहे हैं, ये घूम रही है और और भी बहुत सारे प्लैनेट घूम रहे हैं। Eight planets orbit the sun. अब ये कितने एक हमारा ये स्टार और उसके इर्द गिर्द प्लैनेट कितने हैं? One two three four five six seven eight. Eight planet जो इसके इर्द गिर्द घूम रहे हैं। एट आठ प्लैनेट ऑर्बिट द सन, सूरज के गिर्द घूम रहे हैं। Can you name the eight planet in our solar system? यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया कि can you name the eight planet in our solar system, क्या आप बता सकते हैं कि जो एट प्लैनेट हमारे Solar System है वो कौन से हैं? तो पेज नंबर 55 पे देखें, यहाँ पे दिए हुए हैं कि the eight planet are Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus and Neptune. क्या नेम है? Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus and Neptune. Clear हो गया? चलो अब हम नेक्स्ट पेज पे आते हैं। नेक्स्ट पेज क्या है? Our planet. हमने अपने Solar System के बारे में तो पढ़ लिया, अब हम पढ़ेंगे आवर प्लैनेट। मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ कि हमारा प्लैनेट कौन सा है, अर्थ यानी कि ज़मीन। Our planet. Try and stand totally. इसके लिए आपको एक एक्टिविटी करनी होगी। वो क्या, हमने पीछे क्या पढ़ा कि हमारी जो पीछे क्या पढ़ा था कि हमारी जो अर्थ है वो किसके गिर्द ऑर्बिट कर रही है, सन के गिर्द, तो अ, मतलब घूम रही है। लेकिन आप लोग कहेंगे तो हमें तो घूमती हुई नज़र नहीं आती, हम भी अर्थ के साथ मूव कर रहे हैं, आपको पता हो तो आप स्टिल खड़े हो जाएं। लेकिन, अ, जैसे कि आपको अगर एक एग्जांपल दूं कि, अ, बस है, बस में आप बैठे हुए हैं तो बस चल रही है, देखो बस तो चल रही है लेकिन आप एक जगह से दूसरी जगह मूव भी कर रहे हैं, लेकिन आप मूव नहीं कर रहे, बस मूव कर रही है, आप उसमें स्टिल बैठे हुए हैं। इसी तरह हमारी अर्थ है, वो मूव कर रही है लेकिन हमें नहीं पता चल रहा, हम भी उसके साथ मूव कर रहे हैं। देखिए जब बस में आप बैठे हो तो आप तो बैठे हुए हैं, लेकिन बाहर वाले को, बाहर जो इंसान है उसको पता चलेगा कि ये इंसान भी इसके साथ मूव कर रहे हैं, बस जो है वो मूव कर रही है तो उम, चल रही है, तो आप अंदर बैठे हुए हैं लेकिन आपके साथ बैठा हुआ इंसान वो भी आपके साथ स्टिल बैठा ही हुआ है, उसमें तो कोई हरकत नहीं हो रही। इसी तरह हमारी ज़मीन है वो मूव कर रही है, हम भी उसके साथ मूव कर रहे हैं, लेकिन हमको पता नहीं चलता। और मूव किसके इर्द गिर्द कर रही है, सन के गिर्द। ये देखिए, ये दिखाया भी गया, ये हमारा सन है और इसके गिर्द क्या है, अर्थ मूव कर रही है। तो वो कह रहे हैं कि do you think do not move at all, आप हरगिज़ मूव नहीं करते। Do you think you are moving, आप क्या सोचते हो कि आप, अ, मूव करते हो। Well you are always moving, well अच्छा कि आप हमेशा मूव करते हो जब अर्थ मूव करती है। We are always moving, you are always, you आप आर हैं ऑलवेज हमेशा मूविंग हरकत कर रहे हैं, बिकॉज क्योंकि the earth is always moving, earth जो है इज है ऑलवेज हमेशा मूविंग हरकत कर रही।
नेक्स्ट है नीचे the earth travel around the sun. ये हमने पीछे भी पढ़ लिया कि अर्थ जो है ट्रैवल यानी कि ऑर्बिट करती है अराउंड द सन, सूरज के इर्द गिर्द। तो ये एक अपना यानी कि यहाँ से स्टार्ट होकर फिर ये पूरा चक्कर लगा कर यहाँ तक आने में कितना टाइम लेती है। Earth the it take the earth it take the earth one year, एक साल to travel all the way around the sun. मतलब क्या कि एक चक्कर जो ये अपना पूरा कंप्लीट करती है, मुकम्मल करती है सूरज के गिर्द गिर्द, उसमें कितना टाइम लगता है? वन ईयर, एक साल लगता है। नेक्स्ट देखिए इस पेज पे इधर भी यही बात की कि the earth also spins around, के अर्थ भी जो है वो स्पिन करती है यानी कि घूमती है अराउंड इर्द गिर्द। नेक्स्ट है दिस मीन दैट के समटाइम समटाइम बाज़ औक़ात your home face the sun that is when it is day. वो कह रहे हैं कि सम बाज़ औक़ात क्या होता है कि आपके जो घर है उसके सामने क्या आ जाता है? सूरज, फेसेस सामने द सन सूरज, आपके घर के सामने क्या आ जाता है? सूरज आ जाता है। तो दैट इज़ व्हेन इज़, ये कब होता है? जब डे यानी दिन का टाइम होता है। और दूसरा क्या है, it also mean that some time, इस पिक्चर का क्या मतलब है कि बाज़ औक़ात क्या होता है कि सम टाइम क्या होता है कि when your home faces away from the, आपका घर जो है सूरज से अवे हो जाए यानी कि दूर हो जाए, उसके बैक पे आ जाए, तो क्या होगा कि दैट इज़ व्हेन नाइट, तब क्या होगा? नाइट होगी, रात का टाइम होगा। नेक्स्ट अब हम आते हैं पेज नंबर 58 पे। तो इसमें क्या है, द मून, मून मून आप देखते हैं रात टाइम में स्काई पे देखते हैं वाइट कलर का एक ऑब्जेक्ट, वो क्या है? वो मून है। ये देखें, when you look up at, look up ऊपर देखते हो, एट द स्काई आसमान पर, एट नाइट रात को, you might see the moon, आप क्या देख सकते हो किसको? मून, चांद को देख सकते हो। नेक्स्ट क्या है कि do you think the moon orbit sun, क्या आप सोचते हो कि जो सूरज जो है उसके गिर्द मून, चांद भी उसके गिर्द घूमता है? तो नहीं, मून जो है वो किसके गिर्द ऑर्बिट करता है? हमारी अर्थ के गिर्द। The moon orbit the earth like the earth orbit the, जिस तरह हमारी अर्थ सन के गिर्द घूमती है इसी तरह जो मून है वो हमारी अर्थ के गिर्द घूमता है। तो यहाँ तक था आपकी आज की लेक्चर जिसमें मैंने आपको रीडिंग करवाई है। तो अब हम नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं। अल्लाह हाफिज़।